Good morning, sweet students. How are you? Now it's time to learn social studies book. बच्चों, आपका अभी एसएस का सब्जेक्ट स्टार्ट होने वाला है। आ, ये social studies है जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में एसएस भी कहते हैं। बच्चों, आप ये बताएँ कि जिन घरों में हम रहते हैं वो किस चीज़ के बने हुए होते हैं? हमारी जो बिल्डिंग्स होती हैं उनमें कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ होता है, कौन सा सामान, किन चीज़ों से आपने कभी ऑब्ज़र्व किया है? बच्चों, आपका आज जो टॉपिक है वो है बिल्डिंग मटेरियल्स। आज हम ऐसे सब्जेक्ट में बिल्डिंग मटेरियल्स के बारे में पढ़ेंगे और सीखेंगे। ठीक है बच्चों, आप ध्यान से इसे सुनिएगा और देखिएगा। बच्चों, सबसे पहले तो आप अपना एसएस बुक ओपन कीजिएगा। पेज नंबर है ट्वेंटी थ्री। ठीक है बच्चों, और ये है आपका टॉपिक बिल्डिंग मटेरियल्स। ठीक है, homes are made of different materials. घर जो होते हैं वो मुख्तलिफ मतलब जो सामान से बने हुए होते हैं। Some are made of mud. कुछ जो होते हैं वो मट्टी के बने हुए होते हैं। ठीक है, ये मड के बने होते हैं। ये जो होम है अक्सर जो है विलेजेस में होते हैं। ठीक है बच्चों, आपके विलेजेस भी होंगे तो आप जाते होंगे वहाँ पर देखते होंगे कि ये कुछ कच्चे घर बने होते हैं जो मड के बने होते हैं। Some are made of bricks and sand and cement. कुछ जो घर होते हैं वो ईंटों के, ये ये ब्रिक्स हैं बच्चों, ये आप देख रहे हैं ना, ये ब्रिक्स हैं। और कुछ जो घर होते हैं सीमेंट और रेत के भी बने होते हैं। ठीक है बच्चों, और ये है some are made of wood and straw. कुछ जो घर होते हैं, ये देखें, ये ये वुड है, ये लकड़ी हम इसे कहते हैं, और ये स्ट्रा है, ऊपर जो रखे होते हैं इनको हम तिनके कहते हैं। अब ये अक्सर कम होते हैं, लेकिन किन जगहों पर ये घर होते हैं। Some have pots made of glass and metal. कुछ चीज़ों के जो पार्ट्स होते हैं ग्लास के बने होते हैं और इसके जो मतलब इर्द गिर्द है ऊपर क्या मीटल लगा हुआ होता है। ठीक है बच्चों, जैसे हमारे स्कूल की विंडोज़ होती हैं वो शीशे की बनी होती हैं, मतलब अक्सर घरों में शीशे के विंडोज़ होती हैं जिसे हम गिलास कहते हैं। ठीक है बच्चों, ये बॉक्स बना हुआ है। Did you know, क्या आप जानते हैं? There is a house in Poland that is one fifty two centimetres wide and its widest point.
पोलैंड में एक घर है जो one hundred fifty two centimetre से चौड़ा है, मतलब कि बहुत ही छोटा है घर। In Japan there is a house in which all the walls are made of glass. Japan एक कंट्री है, वहाँ पर एक घर है जो मतलब ग्लास का बना हुआ है, शीशे की उसकी जो है वॉल्स है ना, दीवारें, वो शीशे की बनी हुई है। बच्चों मैं लेसन रिपीट नहीं कर रही, लेकिन आप वीडियो बार बार रिपीट करना, ठीक है। वीडियो का बार बार प्ले करेंगे तो आप लेसन लेसन जो है वो सीख लेंगे अच्छे तरीके से, ठीक है बच्चों। इतना मुश्किल नहीं है, फिर भी मैं आप बच्चों के लिए पढ़ रही हूँ। Building materials, homes are made of different materials. घर जो होते हैं वो मुख्तलिफ सामान के बने होते हैं। Some are made of mud, कुछ घर जो हैं मिट्टी के बने होते हैं। Some are made of bricks and sand and cement, कुछ जो घर होते हैं ईंटों के, रेत के और सीमेंट के बने होते हैं। Some are made of wood and straw, कुछ जो होते हैं लकड़ी और तिनकों के बने हुए होते हैं। Some have parts made of glass and metal, कुछ के हिस्से जो होते हैं शीशे के बने होते हैं, ठीक है बच्चों। ये देखें ना, ये ग्लास है, ये विंडो शीशे की बनी हुई है, गौर से देखें बच्चों। अच्छा प्यारे बच्चों, आप तो बहुत ही इंटेलिजेंट हो, ये पूरा पेज लेसन का आप याद कर लेना, इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और ये देखिए बच्चों, इस पेज में सिर्फ एक क्वेश्चन दिया हुआ है उन्होंने, What materials is the walls of your classroom made of. हमारे जो क्लास रूम की वॉल्स हैं, जो दीवारें हैं, वो किस चीज़ की, मतलब उनमें कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ है बच्चों, आप बताएंगे, ठीक है। बहुत ईजी है इसका आंसर, आप ये आंसर लिखना, ब्रिक्स एंड सीमेंट, ठीक है, bricks and cement. Full answer देने की कोई ज़रूरत नहीं, बस आप शॉर्ट फॉर्म, ठीक है बच्चों, आप सिर्फ ब्रिक्स एंड सीमेंट लिख लेना अपने बुक में, ठीक है बच्चों। और जो आपकी होमवर्क डायरी है एसएस की, वो है रीड your lesson. अल्लाह हाफिज़।